हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं, यदि आपने फाइव पैसा में Margin Plus Account को एक्टिवेट कर लिया है और आप उसको डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि उसको डीएक्टिवेट कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले आपको फाइव पैसा ऐप को लॉगिन कर लेना। ऐप लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये डिस्प्ले शो हो जाएगी। सबसे पहले आपको कोई भी स्टॉक को सर्च कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे किसी भी स्टॉक को सर्च कर लेता हूँ, एक्सिस बैंक को सर्च कर लेने के बाद जैसे मैंने यहाँ पे एक्सिस बैंक के ऊपर क्लिक कर दिया, उसके बाद यहाँ से आपको मैक्सिमाइज के ऊपर क्लिक कर देना है स्टॉक को जैसे आप बाय करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे मैक्सिमाइज के ऊपर क्लिक कर दिया, यहाँ से मेरे सामने एक्सिस बैंक की डिस्प्ले शो हो गई। यहाँ से आप स्टॉक को बाई और सेल कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं जैसे यहाँ पे आपने एक्टिवेट कर रखा तो यहाँ से आपका margin plus account activate show हो जाएगा। यहाँ से क्लिक करके आपने एक्टिवेट किया था। एक्टिवेट करने से पहले यहाँ से आपको लिखा हुआ आता है कि एक्टिवेट का ऑप्शन लिखा हुआ आता है कि आप यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन आपको डीएक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे लर्न मोर का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको इस लर्न मोर के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लर्न मोर के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ से इसकी एक्सप्लेनेशन आ जाएगी आपको कि एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या-क्या बेनिफिट हैं, क्या-क्या आपको यूजेज हैं और क्या इसकी टर्म एंड कंडीशन है, वो यहाँ से आप रीड कर सकते हैं। जैसे टॉप बेनिफिट क्या है इसके, और यहाँ से आपको इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ता है, इंट्राडे के अंदर कितना लगता है, डिलीवरी में कितना लगता है, ये सब यहाँ से आप सेगमेंट नोट कर सकते हैं। यदि आप इसको डीएक्टिवेट करने वाले हैं तो आपको इसको डीएक्टिवेट Margin Plus Account के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं डीएक्टिवेट Margin Plus Account को डीएक्टिवेट कर देता हूँ तो यहाँ से मेरे सामने आ जाता है do you want to deactivate Margin Plus Account. यहाँ यदि आप इसको करने वाले हैं तो यस कर देना, वरना नो नोट नाउ कर देना। जैसे मैं इसको यस कर देता हूँ तो यहाँ से मेरे पास एक नोटिफिकेशन I, you have request received your request, it will take up to twenty four hours deactivate, यानी इसको 24 घंटे के अंदर डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा और आपका Margin Plus Account को डीएक्टिवेट हो जाएगा। दोस्तों, यदि आप Margin Plus Account में ट्रेडिंग करने वाले हैं तो इसके कुछ बेनिफिट हैं और कुछ इसके लॉसेज भी हैं। जैसे आप इसमें ट्रेडिंग करते हैं तो आपको कम मार्जिन के अंदर ज़्यादा शेयर मिल जाते हैं, लेकिन इसके लॉसेज ये हैं कि आपको इसमें इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, इसमें आपको होल्डिंग करनी पड़ती है। यदि आप स्टॉक को लॉस हो जाता है तो आपके पास शॉर्टफॉल का मैसेज आ जाता है। यदि आप बिगिनर हैं तो आपको मोस्टली डिलीवरी के अंदर ही ट्रेडिंग करनी चाहिए, आपको मार्जिन अकाउंट यूज़ नहीं करना चाहिए। डिलीवरी में ये फ़ायदा होता है कि यदि आपने कोई शेयर एक्सिस बैंक का आज बाय किया और उसका माइनस में चला जाता है, जैसे 855 का इसका रेट है, आज आपने 855 की बाय किया, ये कुछ दिनों के बाद 800 चला गया, लेकिन आप इसको होल्ड रख सकते हैं। आपको जब तक ये इसको प्रॉफिट नहीं देगा तब तक आप इसको सेल ना करें। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट होता है क्योंकि इसकी सारी की सारी पावर अपने हाथ में होती है। लेकिन मार्जिन अकाउंट यूज़ करने के बाद उसको होल्डिंग करना पड़ता है, मैक्सिमम हम उसको नब्बे दिन तक ही होल्ड कर सकते हैं। तो आज हमने बताया कि इसके अंदर कैसे Margin Plus Account को डीएक्टिवेट किया जाता है। तो दोस्तों, एक्टिवेट करने की हमारी एक ऑलरेडी वीडियो बनी हुई है, वहाँ से आप यूट्यूब चैनल पे जाके Investment Guide पे जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। और इस एंजल ब्रोकिंग या फाइव पैसा या ज़ेरोधा के अंदर बहुत सारी वीडियो इस चैनल पर डली हुई हैं, तो वहाँ से आप जाकर चेक कर सकते हैं।
तो दोस्तों, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।